गुड बॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू एड्यूकेशन इस्टॉप मस्टर चैनल्स आज हम बात करने वाले हैं कि आज के दिन में करवार कैसा रहा है जैसे कि हम देख सकते कि निफ्टी जो है आज वन एंटी फाइफ पॉइंट पॉइंट किरकर बंद हुई है अठारा हजार एक सो तेरा रुपे पे जिसमें से कोई शेर चड़ने वाले भी हैं तो हम देख लेते हैं कि कौन से शेर आज चड़ने वाले हैं जिसमें से 6 अब ट्रेंड में बंद हुए हैं और 43 शेर जो हैं ड देख सकते हैं कि एक्सिस बैंक जो है 1.78 परशेंट की बढ़त के साथ बंद हुआ है आई से से बैंक 0.45 परशेंट एस्टेफ सी बैंक 0.43 परशेंट डॉक्टर रेडी 0.40 परशेंट नेसले इंडिया 0.39 परशेंट जिसमें से लूजर आ हैं आज महरूती 4.07 परशेंट टाटा कंसुमर 3.94 परशेंट अल्टर केम 3.81 परशेंट आईसर मोटर 3.67 परशेंट ग्रासिम 3.62 परशेंट ये तो बात रहे कि मार्केट में आज कैसा उतार चड़ा हो रहा बेसिकलिए हम बात करने बाले हैं इंडियन एनरजी एक्षेंज की बारे में कि आज ये शेर क्यों गिरा इसके पीछे क्या कारण था कि ये शेर इतना 4.68 परशेंट गिर गया जैसे कि आज हम देख लेते हैं कि आज ये शेर उपेंट हुआ था 267.40 पे हाई बनाया है 267.50 और लो बनाया है 252 रुपीज अब जैसे कि हम देख सकते हैं कि इसने 5 दिन में लभग 2.65 परशेंट की गिरावट दी है तो इसके पीछे क्या कारण है तो वह न्यूज मैं आपके साथ शेर करना चाहूंगा और वह न्यूज है इंडियन एनर्जी एक्षेंज सेल 4.93 परशेंट स्टेक इन आईजी एक्स तो आई ओसी एल फॉर ओवर 3.69 करोड यहां पर कंपनी ने अपना जो है लभग सब्सीडरी मतलब जो आपकी आई-एक्स की सब्सीडरी आई-एक्स ने जो है इंडियन गैस एक्षेंज जो की सब्सीडरी है आई-एक्स की उसने सेल किया है आई-ओसी एल को 4.93 परशेंट जिसकी फेस वैल्यू है रूपीज 10 और जो शेर्स की वैल्यू होती है अप्रॉक्सिमेट वो 369375 एक्विटी शेर्स होती है जिसकी वैसे यह शेर्स आज काफी गिरा है क्योंकि यहाँ पर आई-एक्स ने अपनी हिश्चेदारी कम की है और यह लगता है यह जो गिरावट है यह टेंपरिरी गिरावट है और जल्दी हम इसमें रिवर्सल देखनों को मिलेगा और मेरे हिसाब से में इसका जो रिवर्सल है वो लबक आपको फिर से द्वारा टारगेट दे सकता है 257 से लेके 260 तक और यह दी स्टॉक और प्रेशर पड़ा इसके उपर तो इसका जो स्टॉप लॉस होगा या जहां तक गिर सकता है वो 245 तो 247 तक गिर सकता है इसलिए दोस्तों घबराने कोई ज़रूत नहीं है यह टेंपरेरी गरावट है क्योंकि यहां पर भारी एक ब्लॉक टील हुई है मान सकते हैं कि ब्लॉक टील हुई है तो आप इसमें जो है अपनी पोजिशन बना सकते हैं जस्ट एक मेरी यह मेरा उपिनियन है बाकी अपनी कोई भी इन्वेस्मेंट करने से पहले आपके जो फानेंशल एडवाजर आप उनसे हैल्प ले सकते हैं और अपनी तरफ से आप तो इस्टेडी बगच सकते हैं यह वीडियो सिर्फ एक आपको नौलिज देने के लिए और मैं अपना व्यू आपके साथ रख रहा हूं जो कि मैंने आपके साथ बताया है और दोस्तों यदि आपको इसी तरह से और भी नूज चाहिए इस टॉक्स एलेटर तो आप मेरे इ सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मुझे इस चैनल में अधी कोई कमी है यह कोई फीडबैक जो आपको लगता है कि यह इंफोरमेशन आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बता सकते हैं और अधी आपके पास कोई ट्रेडिंग ये डिमेट सब्सक्राइब करने के लिए कमेंट बॉक्स में अपना इमेल आइडी और फोन नमर दे सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो हैव नाइस दे गूट नाइट